प्रिय भक्तों, हरे कृष्णा। आज हम सुनाने जा रहे हैं नर्मदा माता की कृपा से नेत्र ज्योति की प्राप्ति। ये कथाएँ भक्तों सच्ची कथाएँ होती हैं और हमारी जो नदियाँ हैं, यानी जैसे गंगा, जमुना, सरस्वती, ये एक देव स्वरूपा नदियाँ हैं। जल का स्वरूप इनका अलग होता है और देव शरीर इनका अलग होता है। तो आज हम सुनाने जा रहे हैं, ये घटना एक किसान की है। वह नरसिंहपुर जिले से प्रदक्षिणा पथ में आया था। नर्मदा माँ मतलब नदी की माँ की परिक्रमा कर रहा था वो। उससे हमने पूछा, क्यों भाई तुमने प्रदक्षिणा किस लिए उठाई? उसने कहा, महाराज जी, मेरा छोटा लड़का चार पाँच साल का था, उसको चेचक निकली थी। देवी का प्रकोप जिसे माना जाता है, कहीं उसे छोटी माता या बड़ी माता भी कहते हैं। जैसे चेचक निकल जाती है तो कोई लोग कहते हैं छोटी माता, बड़ी माता। शरीर में, पूरे शरीर में उसकी छोटी छोटी सी फुड़ियाँ हो गई थी। वही मेरे बच्चे को निकली, भयंकर पीड़ा होती थी। कुछ दिन में रोग निकल तो गया, किंतु बच्चा दृष्टिहीन हो गया, बच्चे की आंखें चली गई। कहने का मतलब किसान बता रहा था, जिसने पूछा कि भैया आप कैसे की परिक्रमा लगा रहे हैं, क्योंकि कोई मान्यता मानकर ही परिक्रमा करते हैं ज़्यादातर लोग। तो किसान बोला कि मेरे बच्चे की आँख चली गई चेचक में, तो इसलिए मैं परिक्रमा लगा रहा हूँ कि मेरे बच्चे की आंखें हो जाएं। अनेक वो किसान बोला कि मैंने बहुत उपचार किया, बहुत डॉक्टरों को दिखाया, किंतु आंखें पुनः नहीं मिली। एक दिन मैं दुखी होकर रात भर नर्मदा मैया की पुकार करता रहा, माँ इस बच्चे को संसार से उठा लेती देवी भगवती तो ही अच्छा था, इस अंधे का जीवन कैसे पार लगेगा, चार पाँच साल का बच्चा, इसकी तो सारी जिंदगी पड़ी हुई। किसान यानी पिता, पिता उसका बहुत दुखी था। वो ऐसे कहता कि नर्मदा मैया आप मेरे बच्चे को ले जाती तो ज़्यादा अच्छा था, इसका जीवन कैसे पार होगा, मैं कितने समय तक इसके साथ रहूँगा। माँ तुझसे मेरी यही गुहार यानी ये पुकार है कि तुम इसे आंखें दे दे, यह दृष्टि यदि सी आ जाए तो मैं आपकी प्रदक्षिणा यानी परिक्रमा करूंगा। प्रार्थना का परिणाम यह हुआ कि प्रातः काल कर बच्चे की जब साज संभाल की गई तो देखा बच्चे की आंखें पूर्ववत दृष्टि संपन्न हो गई है। मेरे आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। ये होती हृदय की सच्ची प्रार्थना, ये कोई साइंस की बातें नहीं है, ये होती हमारे जो भगवान की प्रार्थना भाव से जुड़ी होती हैं, साइंस में इसका कोई जवाब नहीं है। तो वो जब किसान ने इतने सच्चे हृदय से प्रार्थना की तो नर्मदा माँ ने उनके बच्चे की आंखें सही कर दी। ये एक सच्ची घटना है। तो किसान बोला कि जब मेरी मान्यता पूरी हो गई, मैंने मान्यता मानी थी कि मैं नर्मदा नदी की परिक्रमा करूंगा, तो आज मैं उसी मनौती को पूरा कर रहा हूं और मैं नर्मदा मैया की परिक्रमा करने निकल पड़ा। ये लिख के भेजा था ब्रह्मलीन स्वामी श्री ओंकारानंद जी गिरी महाराज ने। हरे कृष्णा।